नमस्कार मैं हूराकेश और आप मुझे सुन रहे हो टैक्स जंक्शन पर तो दोस्तो अगर आप एक राज्य से दूसरे राज्य में काम के लिए माइग्रेट करे हो और ऐसे केश में आपको दिक्कत आती है हमेशा राशनकार की चुकि दूसरे राज्य में आपका राशनकार चलता नहीं है तो ऐसे केश में गवर्मेंट ने उसके लिए सुलूशन लाया है जो आपको अल्रेडी पता है वन नेशन वन राशनकार लेकिन अब आप दूसरे राज्य में आपके आधार बायोमेट्रिक मतलब आप अपने फिंगर प्रिंट देखे या फिर आईरिस वेरिफिकेशन मतलब आईबॉल आखों से आप अपना वेरिफिकेशन देखे सस्ते में सामान दूसरे राज्य में भी खरीच सकते हो तो ये सुचना गवर्मेंट की तरफ से आईए आईए करते हम इस बारे में डिटेल में बाच्चित अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जरूर सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि हम आपको फिनांस, बिजनेश, इंकम टैक्स, जीएस्टी, रिलेटेट तरह तरह के अपडेट देने वाले हैं जो अपने राश्ट्र के हीत में है वो सारे अपडेट आपको हम देने वाले है तो आईए करते हम इस बारे में डिटेल में बाच्चित की गवर्मेंट का आधार बेस वेरिफिकेशन पे क्या कहना है और वन नेशन, वन राशन कार के तहट गवर्मेंट क्या कहना चाह रहे है तो यह है एक प्रेश रिलिज आई है Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution की तरब से तो गवर्मेंट का ऐसा कहना है कि अल्रेड़ी 20 राज्य जो है उनको वन नेशन, वन स्कीम वन नेशन, वन राशन कार के स्कीम का अल्रेड़ी इंटिग्रेशन हो चुका है तो वो राज्य या फिर वो उनके नाम उनोंने बोले वो है आंद्रप्रदेश, हर्याना, करनाटका, महराष्ट्र, ओरिशा, सिक्कीम, मिजोरम, तेलंगना, केरला, पंजाब, त्रिपूरा, बिहार, गोवा, हिमाचल प्रदेश, दादरानगर हवेली, दमन्दीव, गुजरात, उत्तरप्रदेश, धारकन, मध्य प्रदेश औ और चार राज्यों में हो चुका है, तो वो राज्यों का नाम है, जमु कश्मिर, मनिपूर, नागया लैंड और उत्तराकन्द, ये चार राज्यों में और ट्रायल और टेस्टिंग हो चुका है, तो ऐसे केस में, गवर्मेंट ने बोला है, कि ये चार राज्यों में भी ब अल्रेडी बन चुके है, साथी साथ central dashboard जो है, जो monitor करते रहता है, ये interstate transactions को, तो वो भी बन चुका है, वो भी activate हो चुका है, अलग-अलग राज्यों में और union territories में, तो बाकी सारे राज्यों और union territories जो है, जिनका अभी तक हुआ नहीं है, वो comply हो सकता है, March 2021 के पहले, मतलब अ one nation, one ration card scheme आ सकती है, March 2021 के पहले, इसके बाद government ने बोला है, कि government ने FPS की बात कर रहे है, FPS मतलब fair price shop, जहाँ पे सस्ते में अपको आपका राश्यों मिल जाता है, तो ऐसे shop में जाके आप राश्यों कार्ड के बेस पे सामान खरितते हो, तो government ने बोला है, कि ऐसे shops में EPOS devices लगे हुए है, मतलब electronic point of sales के devices लगे हुए है, हर दुकान में लगे हुए है, जहाँ पे आप राश्यों से सामान खरितते हो, वहाँ वहाँ पे आपको क्या करना है, government ने ऐसा बोला है, कि ये दुकानों में जाके आपने अगर आपका राश्यों कार्ड के साथ आधार नंबर अल्रेडी सीड किया है, तो आपके घर का कोई भी आदमी वहाँ जाके सामान खरित सकता है, उसके लिए आपको सिर्फ authentication की जरूरत है, authentication कैसे होगा? आपका biometric authentication होगा, आपको आधार कार्ड साथ में रखने की जरूरत नहीं है, आपको आधार authentication हो जाएगा, मतलब आपके fingerprint या फिर आपके iris based, iris मतलब आखों के बेस पे आपका identification हो जाएगा, आपको आधार कार्ड लेके जाने की भी जरूरत नहीं है, काड नमबर से या फिर आधार नमबर से आप FPS डिलर के पास जाओगे तो उनको वेशे भी आइडेंटिफिकेशन हो जाएगा आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा बायोमेट्रिक लिए तो गवर्मेंट ने ये बहुत अच्छी स्कीम लाईए अगर आप अलग राज्यम में काम कर रहे हो तो आपको ये स्कीम का फाइदा ज़रूर मिलने वाला है तो आपकी इलबरे में क्या राय है हमें आप कमेंट सेक्षन में ज़रूर बताइएगा अगर आप काम के लिए बाहर निकल रहे हो तो आप अपने आपको सैनिटाइज करिएगा टेक केर, have a night day